नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel FUN STUDY में आपका स्वागत है। आज की वीडियोज़ में लेकर के आए हैं हम पवन दूतिका का पद्यांश नंबर सातवां। कह रहा है, सांचे ढाला सकल वपु है दिव्य सौंदर्यशाली, सतपुष्पोसी सुरभ उसकी प्राण संपोषिका है। दोनों कंधे वृषभ वर से हैं बड़े ही सजीले, लंबी बाहें कलभ करसी सख्त की पेटिका है। अब <clears throat> राधिका जी कहती हैं गुणगान करते हुए कि उनका जो सांचा मतलब जो शरीर है, सकल मतलब संपूर्ण, वप मतलब शरीर, जो शरीर है वो क्या है, सांचे में ढाला हुआ है और ऐसे है जैसे दिव्य सौंदर्यशाली दिखाई दे रहा है। तो उनका शरीर क्या है, बहुत दिव्य अलौकिक और सौंदर्यशाली दिखता है। <clears throat> फिर कह रहा है सतपुष्पों सी, सतपुष्पों मतलब सुंदर पुष्पों के समान सुरभि उसकी प्राण संपोषिका है। अर्थात जब वो मतलब उनके जो पुष्पों के जैसे सुगंधित होने वाली उनकी जो प्राण है, मतलब वायु है या साँसें हैं, वो हमको क्या देती हैं, हमारा पोषण करती हैं। फिर दोनों कंधे वृषभ वर से हैं बड़े ही सजीले, और उनके जो दोनों कंधे हैं वो बैल के श्रेष्ठ बैलों के समान क्या हैं, बड़े ही सजीले हैं, अर्थात बड़े बलशाली। लंबी बाहें कलभ करसी सख्त की पेटिका है, और उनकी जो लंबी भुजाएँ हैं वो कलभ, अब मैंने बताया था वाक्यांश के लिए एक शब्द कलभ मतलब हाथी का बच्चा, तो जैसे हाथी की, हाथी के बच्चे की क्या सूंड होती है, वैसे उनका क्या है, हाथ है जो शक्ति की पेटिका है, अर्थात शक्ति से भरा हुआ है। राजाओं सा सिर पर लसा दिव्य आपीड़ होगा, और राजाओं के सिर के जैसा ही उनका भी सिर एक <clears throat> सजा हुआ मुकुट होगा जो दिव्य दिखा होगा। शोभा होगी उभय श्रुति में स्वर्ण के कुंडलों की, और उभय मतलब दोनों, श्रुति मतलब कानों, दोनों कानों में स्वर्ण के कुंडल, सोने के जो कुंडल होंगे वो शोभायमान हो रहे होंगे। नाना रत्ना कलित भुज में मंजू के केयूर होंगे, और जो नाना मतलब कई प्रकार के रत्न, कलित मतलब रत्नों से जड़े हुए, भुज मतलब भुजाएँ, मंजू मतलब सुंदर, केयूर होंगे, उनकी भुजाओं में कई प्रकार के रत्नों से जड़ित केयूर होंगे। फिर मोती माला लसित उनका कंब सा कंठ होगा, और मोती मालाओं से लसा हुआ उनका कंब, कंब मतलब होता है गला, ओ सॉरी कंठ मतलब गला, कंब मतलब होता है शंख, तो उनका जो गला है वो किसके समान होगा, शंख के समान मोती मालाओं से लसा होगा। फिर दूसरा कह रहा है, तेरे में है ना या गुण जो तू व्यथाएँ सुनाए, व्यापारों को प्रखर मतियों युक्तियों से चलाना, बैठे जो हो निज सदन में मेघ सी कांति वाले, तो चित्रों को इस भवन के ध्यान से देख जाना, जो चित्रों में विरह विधुरा का मिले कोई चित्र कोई, तो जाके तो जा जाके निकट उसको भाव से यों हिलाना, प्यारे हो के चकित जिससे चित्र की ओर देखें, आशा है यों सूरत उनकी हो सकेगी हमारी। अब उसे कहती हैं कि तेरे बस में नहीं है कि तू जा कर के उनको सुना देगी सारी व्यथाएँ, तेरे में वह गुण नहीं है जो तू जा कर के हमारी सारी व्यथा उनको सुना पाए। तो फिर क्या कहती है कि व्यापारों को प्रखरमती और युक्तियों से चलाना, मतलब अपनी हवाओं के जो व्यापार है तुम्हारा, उसको अपनी बुद्धि से और अपनी चालाकी से उनको बताना है, अर्थात उनको चलाना है। फिर कह रहा बैठे हों जो निज सदन में मेघ सी कांति वाले। कह रहा बैठे यदि कोई अपने एक घर में बैठा हो, मतलब बादल के समान चमकदार, तो वो क्या होंगे, श्री कृष्ण होंगे। तो उनके भवन में जाना, तो चित्रों को इस भवन के ध्यान से देख जाना, तो उनके जब भवन में जाना तो चित्रों को जो चित्र लगे होंगे उनको बड़े ध्यान से देखना। फिर कह रहा है जो चित्रों में विरह विधुरा का मिले चित्र कोई, अगर कोई उसमें किसी विरह विधुरा मतलब जिसका कोई मतलब पति या कुछ छोड़ गया हो, अर्थात कोई विरह से व्याकुल कोई चित्र दिखा दिख रहा होगा, तो उसे क्या करना, उसको देखना और उसके जाके निकट उसको और उस चित्र के निकट जा कर के उसको क्या करना, प्यार से भाव से यो ही हिला देना। जब हिलाओगी तो उनकी क्या होगी, प्यारे हो के चकित जिससे चित्र की ओर देखें, तो प्यारे अर्थात श्री कृष्ण हमारे आश्चर्यचकित होकर के चित्र की तरफ देखेंगे, जिससे क्या होगी, आशा है यों सूरत उनकी हो सकेगी हम, हमारी। मैं आशा करती हूँ कि उनको सूरत मतलब याद आएगी और किसकी, हमारी, मतलब हम मैं आशा करती हूँ कि जब वो चित्र को हिलता देखेंगे तो मेरी याद जरूर आएगी। अब आप लोग इसको अच्छे से लिख लेना। अगला पद्यांश कल पढ़ाते हैं। धन्यवाद।